बहुत जल्दी यानि कि आगामी सोंबार 8 अपर 2024 को इस साल का सबसे पहला सूर ग्रेंड लगने वाला है। यह सूर ग्रेंड खास इस बात को लेकर है कि यह सूर ग्रेंड पूर सूर ग्रेंड होने वाला है। यानि कि इसके चलते हुए कुछ मिंटों के धरती पर पूरी तरह से खुप अंधिकार चाजाएगा। साथी इस तरह का सूर ग्रेंट पचास साल के ऊपर उपरांत आ रहा है। और अगली बार इस तरह का सूर ग्रेंट प्रेडिक्टेड है कि अब 2078 में होगा। यानि कि 1078 में इस तरह का सूर ग्रेंट अगली बार अप.​शित रहेगा। आंकर सूर ग्रेंट का टायम भारत में क्या रहेगा, यहुद्ध दुनिया के किन किन देशों में दिखाई पड़ेगा? भारत में दिखाई पड़ेगा कि नहीं दिखाई पड़ेगा? सूर ग्रेंड के दोरान गर्वती मैलाओं को किन बातों कर ध्यान रखना चीए, क्या नहीं करना चीए और क्या करना चाहिए है इस वीडियो के माध्यम से मैं डॉक्टर शुथी, बताओ डॉक्टर, बताओ इस्ति डोविशेशक, आप सब लिएज के साथ यहीं इंपॉर्टन इफ्वर्मिशन शेयर कुरूँए अगर आपने सारी जानकारी पाने के लिए चुके हैं, तो मेरे साथ वीडियो के आखिरी तक जरूर बने रहेगे तो चलिए अब सी दिश्टू करेंगे सबसे पहले समझेंगे कि सूर ग्रेंड आखिर होता क्या है और क्यो होता है तो सूर, चंद्रमा और प्रित्वी, यह सब अपने अपनी धुरी में यहीं गूंते रहते हैं तो जब चंद्रमा सूर और प्रित्वी के बीच में आ जाता है तो सूर्घ क्या प्रकाश को समय के लिए आशिक तौर पे ये पूर तौर पर चंद्रमा के दौरा अवुर्ध हो जाता है और चंद्रमा के परचाई फेब रिक्वीपप पड़ने लगती है और इसे को गहेंड का नाम दिया जाता है हमारे भारत देश में गरहन चाशुग रहनों ये चंद्र गरहनों इसको लेकर बहुत तरगी धार्मिक और जोटिश माननेताय और प्रफटराय रहती है और गरहन को अच्छा नहीं माना जाता है दुनिया के लिए और मानवजाती के लिए और खास तोर पर गर्वती महिलाओ और गर्बती महिला और गर्बती महिला और गर्बत शिशुकर नुकसान पहुशने का खत्रा बना रहे सकता है। तो आके जानते हैं कि इस बार का जो सूर ग्रहन आठ अप्रेल 2024 को लगने वाला है उसका समय आखिर क्या रहेगा भारती समय अनुसाथ इस बार का सूर ग्रहन रातरी 9 बचकर 12 मिनिट पर शुरू होगा और मत्य रातरी 9 अप्रेल की रातरी तकरीबन 2 बचकर 25 मिनिट तक चल अस्ट्रेलिया उत्री धुर्व दक्षणी धुर्व इंग्लेंट आयरलेंड पश्चिम एशिया और प्रशाथ महास्वागर में यह सूर ग्रहन पूर तौर पर दिखाई पड़ेगा हमारे भारती समाच की बात करें तो हमारे भारती समाच में ग्रहन को लेकर विशिश त उनको घर से बहार निकलने पर पूरी तरह से बंदिश रहती है यहां तक ही कहा जाता है कि आपको टॉयलेट भी नहीं जाना चाहिए इस दौरा में सोने की मनाई करी जाती है खास तरह पर कहा जाता है कि आप किसी तेज धारवारी दुकिली वस्तु यानि की चापू छुर बताओ डॉक्टर भी आपको ही समझाना चाहूंगी कि हमाई जो माननेताय चली आ रही है जो घर के बड़ी बजुगर माईलाए कहती है तो उनका मन रखने के लिए बस ताकि घर में अच्छा वातारण बना रहे और किसी प्रकार का दुएश या कलेश रूना हो तो जिन मा पहले उनके कहनों सार आप अपना मुजन पकाकर उसको खा भी सकती है और उनहीं लोगों के कहनों सार अगर आप खा दे पदार पर पानी में तो उसी कपत्तर डालना चाहे तो भी डाल सकते हैं चुकि यह रातरी का समय होगा इसलिए आपको बाहर निकलने के आवशकता ही हाँ, अगर आप टौिलेट जाना चाहें तो निसमकच आप अराम से टौिलेट जा सकते हैं इस दोरन आप अराम से लेट सकते हैं, अच्छी बूप्स पढ़ सकते हैं अपने टीविक का भी इस्तेमाल कर सकते नेंद आ रही है इसलिए गर्वती मैलाओं को घर से बाहर निकलने के लिए मना किया जाता था उस समय टॉयलेट भी घर के बाहर होते तो इसलिए उनको टॉयलेट जाने के लिए मना करा जाता था और चुकि अंदकार में आपके साथ को दोगटना ना हो जाए इसलिए आपको तेज धरवाली लुपिली बस्तों को इस्तिमाल करने से मना किया जाता था लेकिन इसका कोई भी वैग्याने कदार तो बिल्कुल भी नहीं है इस दोरान गर्वती मैलाओं को आखिर किन-किन बातों कर ध्यान रखना चाहिए इस दोरान ही क्यों हम तो पूरे नौ महीनी के प्रेग्नेसी के पीरिड में कहते हैं कि गर्वती मैला और गर्वश इशू के चारो तरफ एक बहुती सकारात में पॉजिटिव एन्वाइमेंट होना चाहिए इसके लिए आपको हमेशा ही अपने आसपास अच्छे रोगों की संगती बराकर रखना चाहिए है अच्छा म्यूजिक सुनें अच्छी किताबे पढ़ें ताकि आपको पॉसिटिव थौट्स और पॉसिटिव वाइब्रेशन हमेशा ही बने रहे और ग्रहन के दौरान आप चाहें तो अगर आप इधार्मिक प्रव्रती है तो आप मंत्रुचार भी कर सकते हैं मेडिटेशन भी कर सकते हैं इससे आपको हाई वाइब्रेशन उसमें रहेंगे तो यह आपके गर्बाश शिशू के लिए बहुत ही लापकारी सिद्ध हो सकता है सबके बाब जू सबसे महतून बात भी है कि इस बार जो सूर ग्रेंट है वो भारत में नहीं दिखाई पड़ेगा और यह रात्री का भी समय रहेगा तो सूर ग्रेंट नहीं दिखाई पड़ेगा इसके बावजूत कुछ लोगों की घर में माननेता है, होती है कि ग्रहन तो पढ़ी रहा है, भली हमारे भारान देश भी नहीं दिखाई पढ़ी रहा है, तो ये स्वेम गर्मती महिला और उनकी नातिरिष्टारों पर निर्भर करता है, कि आप उसे जूड़ी माननेता को पा कि 8 April 2024 को जो सूर ग्रहन पढ़ रहा है, वो भारादेश में नहीं पढ़ रहा है, लेहाजा इसको लिदकर बहुत ज्यादा भैय आशंकर की स्थिती ना बनाएं, और स्वेम अपना और अपने इन इउट्रोफीटस याने की गर्मत शिश्यू का अवशी ध्याना की, जल्द करता की